दोस्तो कमजोर आखे और आखों पर लगा नजर का चस्मा प्रसनेलिटी खराब करने में बहुत बड़ा रोल निभाता है कमजोर आखों वाले लोगों को कहीं चीजों का ध्यार लखना पड़ता है हाला कि आखों के कमजोर होने और अन्य समस्याओं के लिए 90% इंसान खुदी जिम्मेदार होते हैं आजकल खाने में पोशक तत्तो की कमी भी आखों के रोग का कारण बन रही है इसके अलावा पूरी नीन ना लेना, तनाव, भागदोर और सिरदर्द आखों के रोग का कारण बन रहा है जब व्यक्ति तनाव में होता है तो आखों की मानस्पेशों को आराम नहीं मिलता जिसके चलते आखे दीरे दीरे खराब होने लगती है आज हम आपको कुछ ऐसे आहार और अन्य तरीके बता रहे हैं जिससे आखे खराब नहीं होती है क्या है वो तरीके आईए जानते हैं अगर आप स्वस्ता आखे चाहते हैं तो सबसे पहले अपना खान-पान सही करें हफते में कम से कम तीन बार मचली का सेवन करें इसके सेवन से आखों में ड्राइ आई सिंड्रोम की समस्या दूर हो जाएगी इसके अलावा पालक का सेवन करें ये पोशक तत्तों से भरपूर होती है जिससे आखों की रोशनी बढ़ती है अपने आहार में अंडे को भी शामिल करें, क्योंकि इससे ल्यूटिन और जियाक सैंथिन मिलता है, जो आँखों की रोशनी को बढ़ाता है. किसी भी ऐसी हवा से बचना चाहिए, जिससे आँखों की नमी चली जाती हो, जैसे AC की सीधी हवा. अपने घर, आफिस या गाड़ी में AC के पैनल को हमेशा नीचे रखे, ताकि आपकी आँखों पर सीधी हवा ना लगे, सुस्क हवा लगने से अंधापन या कॉर्निया में बीमारी हो सकती है. अगर आपकी आँखों की रोशनी बिल्कुल ठीक है और आपको पढ़ने में भी किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं होती है, फिर भी साल में कम से कम एक बार आँखों की जाच अवस्य करवानी चाहिए. ये आँखों को स्वस्थ रखने का सबसे बहतर तरीका है. इससे आँखों में होने वाली समस्या से भी निजात मिल जाती है और समय पर उसका इलाज भी हो जाता है. अगर आप कम्प्यूटर और मुबाइल का इस्तिमाल ज़्यादा करते हैं तो उसकी ब्राइटनेस को कम रखें. इससे आपकी आँखों को ज़्यादा जोर नहीं लगाला पड़ेगा. और स्क्रीन की तेवर रोशने से आँखों को कोई नुकसान भी नहीं पहुँचेगा. अपकी पलकों का लगातार जपकना एक सामाने प्रक्रिया है जो अपके आँखों को तरु ताजा रखता है और आँखों को तनाव मुक्त रखता है. कम्प्यूटर का इस्तिमाल करने वाले लोग अपनी आँखों की पलकों को कम जपकाते हैं. ऐसे लोगों को अपनी पानी आपके सबी समस्याओं का निदान करता है। समय समय पर अपनी आखों को धोते रहें। इससे आखों में डी हाइडरेशन नहीं होगा और वा स्वस्त रहेगी। बाहर से आने के बाद आखों पर पाने की चीटे जरूर मारें। कहीं भी बाहर धूप में निकलने से पहले संग्लासेज जरूर पहने। इससे आपकी आखें पराबैंगनी केंडों से बची रहेंगी और उन्हें कोई नुकसान भी नहीं होगा। इसलिए आप जब भी संग्लासेज खरीदने बाजार में जाएं तो ये सुनिक्षित कर लें कि वो पूरी तरह यूवी प्रोटेक्शन देने में सक्षम है या नहीं।